दोस्तो आज तक आपने हमारे चैनल में गाईों के बहुत से नसलों के बारे में जाना और उनको देखा भी और आज इस वीडियो में आप गाई की एक ऐसी नसल को देखने वाले हो जिसके बास दुनिया के सबसे लंबे सिंग होता है तो यारो हम बात करें टेकसेस लॉंग होन केटल्स के बारे में ये गाईों की एक ऐसी प्रजाती है जो काफी अद्भूद है और इन गाईों के बारे में बहुत सी ऐसी बात है जिने सुनकर आपको अपने कानों पर यकिन नहीं होगा और साथ याज इस वीडियो में हम जानेंगे आखिर ये गाई एक दिन में कित्रा लिटर दो देती है जैसे कि दोस्तों इन गाईों का नाम ही इनके बारे में काफी कुछ कहता है इनका नाम टेकसेस लॉंग होन केटल्स है और साथ इनका ओरिजिन भी टेकसेस में हुआ था और जब बात होती है दुनिया में सबसे बड़े सिंगो वाले गायों की तो इस नसल के गाई नंबर एक पर आते है क्योंकि Guinness Book of World Record में भी इनका नाम दर्ज है और जिस गाई ने इस खिताब को हासिल किया था उसके सिंग करीबन 16 फीट के थे अब इस बात से ही आप अनुमाल लगा सकते हो कि आखिर ये गाई कितने विशाल गाय होते है वैसे यारो इन गायों का साइन्टिफिक नाम Boss Taurus है और इस नसल की गाई 20-30 साल तर जी सकती है वैसे देखा जै तो इस गाई काफी अद्बूत होती है लेकिन बहुत से वज़ाओ के कारण आज ये गाई विलुक्त होने के ककार पर है अज दुनिया में बहुत कम लोगी बचे हैं जो इन गायों का पालन पोशन करते हैं अब इसके बीचे एक कारण ये भी है कि इन गायों की दूद देनी की शमता जाद आधिक नहीं होती ये गाई एक दिन में 6-8 लीटर दूदी दे पाते हैं साथी साथ इन गायों की एक अनुखी बात ये होती है कि इन में जो पूरुश होते हैं उनके सिंग मादा के मुकावले काफी छोटे होते हैं जो कि आम तोर पर नहीं देखा चाता दूसरे नसलों पर अब एक तोर पर देखा जाए तो इनकी दूद देने की शमता यू तो कम होती है पर इनके दूद में वसा की मातरा 7 प्रतिशत से लेकर 8 प्रतिशत तक होती है जो कि देखा जाए तो अपने आप में काफी अच्छा है अब सबसे पहले तो आती हैं इनके सिंग, इनके सिंग काफी बड़े होते हैं और इसे सिंग आपको किसी और गाई में देखने नहीं मिलेंगे अब बात करते हैं इनके शारिरिक रंगों की तो या अधिकतर सफेद या भूरे रंग के होते हैं और इनके बदन में लाल, सफेद या भूरे रंग के धब्बे होते हैं जो इने दिखने में काफी आकरशित बना देते हैं वैसे दोस्तो इतने विशालकाई सिंगों को देखने के बाद अगर आपके मन में भी सवाल आया हो कि आकर इन गायों को क्या इन सिंगों से परेशानी नहीं होती तो इसका जवाब है नहीं, खुदरत ने इने ऐसे ही बनाया है साथी साथ इनके गर्दन की मांच पेशिया भी काफी तगडी होती है और इन सिंगों का बनावट अंदर से खोगला सा होता है जिसमें रक्त की धाराएं बहते रहती हैं और यही कारण है कि इन सिंग दिखने में तो काफी विशालकाय होता है लेकिन ये गायी इने आराम से समाल लेती है ये गायी एक बार में एक बच्चे को जनम देती है हाला कि कभी कभी दो बच्चे भी जनम हो जाता है